नमस्ते दोस्तों, मैं Dr.Varsha Singh आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैंने हाल ही में Gurudev Sri Sri Ravi Shankar जी का art of living course join किया। उसका प्रभाव मेरे जीवन पर कितना सकारात्मक पड़ा, बस आपसे वही शेयर करना चाहती हूँ। देखिएगा दोस्तों, हम सबको पता है कि दुनिया में अच्छा क्या है और बुरा क्या है, फिर भी गलतियां होती हैं। और हम यह भी जानते हैं कि क्रोध, झूठ और ईर्ष्या से हमें दूर रहना चाहिए, लेकिन फिर भी इनके सामने हम कभी ना कभी घुटने टेक देते हैं। जीवन भर हमसे ये जीतते रहते हैं और हारते रहते हैं प्यार, धीरज, सत्य और क्षमा। और हमें सामना करना पड़ता है कलह का, अनिंद्रा का और तनाव का। तो ये दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि सदा आप प्रेम, विश्वास, धीरज, क्षमा से लबालब भरे रहें, तो Art of living का कोर्स कीजिए। Art of living मनुष्य के पाश्विक यानी कि पशु वाली प्रवृत्तियों को खत्म करके मानवीय प्रवृत्तियों को बाहर निकालती है। वहीं से हार शुरू हो जाती है अहंकार की, क्रोध की, तनाव की और अनिंद्रा की। या मैं ये कहूं कि आपके जीवन की हर परेशानी को हल करने में सक्षम बनाता है Art of living का कोर्स, क्योंकि यह आपका बेस्ट वर्जन बाहर निकालता है। हमें सिखाता है बेवजह मुस्कुराना, और हम दिन भर मुस्कुराते हैं तो कमाल होता है और जादू होता है और आपको जिंदगी खूबसूरत लगने लगती है। मैं शुरू से ही हाईली मोटिवेटेड रही हूँ। तनाव, चिंता से दूर दूर तक का नाता नहीं है, फिर भी मैंने यह कोर्स ज्वाइन किया और मैंने अपने अंदर से एक बेहतर वर्षा को बाहर निकलते देखा। यह कमाल है Art of living का। मैं आपको बताऊंगी कि मेरे जीवन पर Art of living का क्या प्रभाव पड़ा। सबसे पहले Art of living आपको हर परिस्थिति को हैंडल करने के योग्य बनाती है। ना दुख में ज्यादा दुखी होना, ना खुशी में पागल होना, मतलब यह दिल और दिमाग पर कंट्रोल करना सिखाती है। यह जीवन बहुत प्यारा है, इसे महसूस करो। सब लोग बहुत अच्छे हैं, सब हम जैसे हैं, उन्हें स्वीकार करने की क्षमता हम में भरती है। समाज की सेवा करना हमारा महत्वपूर्ण दायित्व है। इस कर्तव्य के प्रति Art of living हमें सजग बनाती है। और सबसे बड़ी बात, ये सब चीजें हम जानते हैं लेकिन कभी अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो Art of living के अंदर कुछ ऐसे गेम्स हैं, कुछ ऐसी क्रियाएं हैं और योगासन है कि आप ऑटोमेटिकली इन सब चीजों को करने लगते हो। तो एक तरीके से Art of living का कोर्स जो है प्रयोगशाला है। तो इस प्रयोगशाला का हिस्सा मेरे हिसाब से सबको बनना चाहिए।
आपको दोस्तों लग रहा होगा कि कहीं वर्षा ये Art of living का प्रमोशन तो नहीं कर रही है। तो दोस्तों मैं आपको दिल की बात बता रही हूँ, ये इतनी अच्छी चीज है कि अगर आप करेंगे तो आप भी निसंदेह इसका प्रमोशन करने लगेंगे और आप भी चाहेंगे मैक्सिमम लोग इस कोर्स को ज्वाइन करें और अपने जीवन को बेहतर बनाएं। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यह है कि यह आपके जीवन के तनाव को कम नहीं करता है, बल्कि आपके जीवन में जो तनाव है, जो परेशानी है, उनको हैंडल करने की क्षमता आपके अंदर कूट कूट कर भर देता है कि आप हंसते हंसते हर परिस्थिति का सामना कर सकते हो। मैंने छह दिन Art of living के अनुसार बिताए और यकीन मानिए वहां से आने का मन नहीं करता था। वहां से निकलते ही खुद में इतनी ऊर्जा महसूस होती थी कि हम किसी भी परिस्थिति का सामना कर सकते हैं। मैंने कई संस्थाओं के साथ काम किया है, सब में कहीं ना कहीं स्वार्थ भरा हुआ है, लेकिन Art of living निस्वार्थ कार्य करती है और हमारे भीतर निस्वार्थ बनने के भाव को मजबूत करती है। यह तो हुई मन को मजबूत बनाने वाली बात। अगर हम Art of living को 100% अपने जीवन का अंग बना लेते हैं तो आप कभी बीमार नहीं पड़ सकते, और अगर कोई बीमारी है तो वह Art of living की टेक्निक से बहुत जल्दी ठीक भी हो जाती है। यह प्रैक्टिकली मैंने महसूस किया है। हमें धन्यवाद Gurudev का देना चाहिए जिन्होंने हमारा परिचय हमारी संस्कृति विरासत में मिली टेक्निक्स से करवाया है। मेरे लिए सबसे इमोशनल मोमेंट वह था जिस दिन हमारा कोर्स पूरा हुआ। हमारे गुरुजनों ने हमसे गुरु दक्षिणा मांगी। आपको मालूम है उन्होंने गुरु दक्षिणा में हमसे क्या मांगा? उन्होंने कहा, जो कुछ आपने यहाँ पर सीखा है, जो Sudharshan Kriya सीखी है, उसे अपने जीवन का अंग बनाइए, उसको प्रतिदिन प्रयोग में लाइए और हमें व्हाट्सएप पर अपडेट कीजिएगा और इसको एक दिन भी मिस नहीं करना है। हमारे लिए सच्ची गुरु दक्षिणा वही होगी। तो दोस्तों अपने जीवन को बेहतर बनाइए, Art of living का कोर्स ज्वाइन करके अपना बेस्ट वर्जन बाहर निकालिए। किसी भी संस्था से कुछ सीखने के बाद आपको संस्था बाय बाय कह देती है। हमारे गुरुजनों ने कहा, welcome in art of living family. प्रतिदिन हमारे लिए सजग रहने के लिए धन्यवाद Art of living. और मैं स्पेशली thanks कहना चाहती हूँ प्रेरणा खंडेलवाल और प्रतीक खंडेलवाल, अनीता जी का, जिन्होंने हम लोगों का प्रोत्साहन बनाए रखा और आज भी वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारी केयर करते हैं। Thank you very much.